उत्राखन के रिशिकेश से पीएम मोदी का विपक्ष पर हमला कहा कॉंग्रेस को अपने परिवार की चिंता लेकिन मोदी के लिए पूरा देश परिवार दस साल में मजबूत सरकार ने लिए मजबूत फैसले आरजेडी नेता मीसा भारती का विवादत बयान बोली जनता ने मौका दिया तो पीएम जेल जाएंगे बीजेपी के सभी नेता भी जाएंगे जेल बीएसपी छोड़कर आर एलडी में शामल हुए सांसादा मलूक नागर बोले बीएसपी ने ना ठिकेट दिया ना कैमपेइनर बनाया देश के लिए काम करना है घर नहीं बैठ सकता इद के मौके पर ममता ने फिर साधा केंदर पर निर्शाना काहा मर जाओंगी पर सी ए ये लागू नहीं होने दूंगी जितना हम पर अत्याचार करेंगे उतना हम मजबूत होंगे हर्याना के महिंद्रगड में स्कूल बस पल्टी छे बच्चों की मौत हुई कई बच्चों के घायल होने की खबर बस में सवार थे 30 से जादा बच्चे